मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंबई नासिक हाईवे पर कल भोर में करीब 5 बजे के आसपास में एक बड़ा हादसा हुआ है। हादसे में अमेजॉन कंपनी में काम करने वाले कर्मचारियों को बस लेकर भिवंडी की दिशा में जा रही थी और बस का टायर फट गया। दूसरी तरफ अनियंत्रित होकर ये बस चली गई और सामने से आ रहे एक कंटेनर से टक्कर हो गई। इस टक्कर में बस ड्राइवर समेत बस में बैठे अमेजॉन कंपनी के तकरीबन एक दर्जन से भी ज़्यादा कर्मचारी घायल हो गए हैं और वहीं एक शख्स की मौत की खबर भी सामने आई है। हादसे की खबर मिलते ही मौके पर पुलिस और दमकल विभाग के कर्मचारी भी पहुंच गए और बस में फंसे हुए ड्राइवर को बाहर निकाला गया और सभी घायलों को राहत बचाव कर इलाज के लिए हॉस्पिटल भेजा गया। बस में सवार घायलों में महिलाएं सबसे ज़्यादा थी। हादसे में एक व्यक्ति की मौत की खबर भी सामने आई है।